एक समय की बात है, हरी भरी पहाडियों के बीच बसे एक विचित छोटे से गाउं में, ब्रुक्विले के नाम से जाना जाने वाला एक घनिष्ट समुदाय मौजूद था। ग्रामी ने गाउं को परेशान करना शुरू कर दिया। जिससे उनका शान्तिपूर्ण अस्तित्व जीवित रहने के दैनिक संघर्ष में बदल गया। समस्या लंबे समय तक सूखे के साथ शुरू हुई जिसने इस क्षेत्र को जकर लिया, जिससे एक बार बहने वाली धारा, उनका प्राथमिक जलस्रोत। मात्र एक बून तक कम हो गया। जैसे ही ग्रामीन इस कठोर वास्तविकता से जागे, उनमें घबराहट और निराशा फैल गई। उन्होंने हमेशा पानी की मौजूदगी को हलके में लिया था, और अब उनके सामने अपनी बुनियादी जरूरतों को पूरा करने के लिए परियाप्त पानी खोजने की चुनौती थी। बुद्धिमान बूरे बेजामिन के नेत्रित्व में गांव के बुजुर्गों ने समुदाय को गांव के चौक में इकठा किया। एक, मुर्जाय हुए चेहरे और एक ऐसी आवाज के साथ जिसने सम्मान का आदेश दिया। बेजामिन ने चिंतित भीव को संबोधित किया। उन्होंने एकता और सहयोग के महत्व की बात की, ग्रामीनों से पानी बचाने और समाधान खोजने के लिए मिलकर काम करने का आगरह किया। इसके बाद के दिनों में, ग्रामीनों ने पानी की बचत के सक्त उपायों को लागू करना शुरू कर दिया। उन्होंने वर्षा जल एकतर किया, कुएं खोदे और जलग्रहन प्रनाली स्थापित की, हर बूंद की गिंती होती थी। और कभी हरे भरे बगीचे और खेत पानी केवल आवश्यक जरूरतों के लिए राशन किया जाता था। उनके सर्वोत्तम प्रयासों के बावजूद, स्थिती तेजी से विकट हो गई। ग्रामीनों ने महसूस किया कि उनकी पानी की कमी केवल सूखे के कारण नहीं थी, बलकि पानी को कुशलता पूर्वक रहीत और वित्रित करने के लिए उचित बुनियादी धांचे की कमी के कारण भी थी। चिलचिलाती धूप में वाश्पित होने के कारण ब्रुप का अलप प्रवाह बरबाद हो गया। एक समाधान खोजने के लिए द्रिर संकल्पित। ग्रामीनों ने अपने संसाधनों क को जमा किया और एक जलाश्य के निर्मान के मिशन पर निकल पड़े जो बरसात के मौसम में नदी के पानी का दोहन कर सके। उन्होंने युवा और वृद्धों को समान रूप से मिला कर काम करने वाली टीमों का गठन किया और दिन रात अथक परिश्रम किया। पूरा का जवाब दिया। पास के शहर के इंजीनियरों और जल विग्यानियों के एक समूह ने अपनी विशेश अग्यता और मार्गदर्शन की पेशकश की। उन्होंने टिकाव जल संरक्षन तक्नीकों की शिरुआत की और ग्रामीनों को जलाश ऐसे पानी को गाउं के हर घर में पहुचाने के लिए नहरों की एक जटल प्रनाली बनाने में मदद की। जैसे जैसे निर्मान कार्य आगे बढ़ा। ग्रामीनों के दिलों में उम्मीद की किरने खिलने लगी। उन्होंने एक ऐसे भविश्य की कल्पना की जहां पानी की कमी अब उनके जीवन को नियंतरि नहीं करेगी। उनका द्रिर संकल्प और लचीलापन आसपास के समुदायों के लिए प्रेरना का स्रोत बन गया। महीने साल में बदल गए और आखिरकार जलाशय पूरा हो गया। एक बार घटते हुए नाले को पानी के एक चमकदार विस्तार में बदलते देख प्रामीन तक पैल गई। जिसने पानी की कमी को दूर करने के लिए प्रतिवध्ध सरकारी अधिकारियों और संगतनों का ध्यान आकरशित किया। ग्रामीनों की उलेकनिय उपलब्धी को स्वीकार करते हुए। उन्होंने अन्यसूखा प्रभावित क्षेत्रों में इसी तरह की परि योजनाओं को लागू करने के लिए अतिरिक्त धन और संसाधन प्रदान किये। ब्रुक्विले स्थाई जल प्रबंधन के लिए एक मॉडल बन गया। और प्रतिकूलता पर इसकी जीत की कहानी ने दुनिया भर के लोगों को प्रेरित किया। अपनी अटूट भावना के म आध्यम से ब्रुक्विले के ग्रामीनों ने न केवल अपने स्वयम के पानी की कमी के संकट को हल किया। बलकि अंगिनत अन्य लोगों को भी इसी तरह की चुनौतियों का सामना करने की आशा दी। जैसे-जैसे साल बीटते गए, ब्रुक्विले में पानी की कमी की याद हम पानी को संजोने और संरक्षित करने के महत्व की एक मार्मिक याद बन गई अपने सबसे बुरे दिनों के दौरान सीखे गए पाठों के लिए गाउं हमेशा सम्रिधा होता रहा और जब भी रुप की कोमल फुसफुसाहट उनके कानों तक पहुंचती तो वे रुप जाते प प्रतिकूल परिस्थितियों में एक एक जुच समुदाय से उपण हो सकती है